नमस्कार, आप सभी का अगेंस्ट करप्शन 99 में बहुत बहुत स्वागत है। आज हम लोग जानेंगे suchna ka adhikar adhiniyam 2005 के तहत दिए हुए आवेदन पर किस प्रकार लोक सूचना पदाधिकारी सह भूमि सुधार उपसमाहर्ता उदाकिशुनगंज मधेपुरा द्वारा आवेदक को एवं सूचना आयोग को भी गुमराह करने का प्रयास किया गया है, जिस पर मैंने आपत्ति लगाया तो सूचना आयुक्त द्वारा उस आपत्ति पर ध्यान दिया गया एवं उसके आधार पर पुनः एक डेट देकर अगले कार्रवाई का आदेश किया गया है। तो आप लोग भी अवश्य सतर्क रहेंगे, सजग रहेंगे, अपने बात के प्रति हर बिंदु पर ध्यान देंगे, तभी लोक सूचना पदाधिकारी पर कार्रवाई करवाई जा सकती है। तो चलिए, इस चैनल से जो नए हैं, इस पर जो सब्सक्राइब अब तक नहीं किए हैं वो अवश्य सब्सक्राइब कर लें तथा बेल आइकन को दबाकर ऑल पर भी क्लिक अवश्य कर लें, जिससे हर तरह के इस वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचे तथा हम लोग भ्रष्टाचार मुक्त भारत बनाने में एक दूसरे का सहयोग कर सकें। ध्यान देंगे कि यह मैंने डीसीएलआर भूमि सुधार उपसमाहर्ता कार्यालय उदाकिशुनगंज में एक नामांतरण अपीलवाद से संबंधित अभिलेख का मांग किया था, जिसे मैंने हाथों हाथ कार्यालय में जाके जमा करवाया था। आप लोग देख रहे हैं, यह अट्ठाईस बारह उन्नीस को मैंने प्रपत्र को जमा करवाया था, जिसका रिसीविंग भी यह है। आप लोग देखें, यह रिसीव किया हुआ है, जिसमें जमा नहीं किया जा रहा था और एक बार रिसीव करने के बाद पुनः इसे काट दिया गया था। फिर मैंने इसकी शिकायत की, तब रिसीव किया गया था और अब आयोग में यह वाद लंबित है। शिकायत वाद मैंने दायर किया था इस संबंध में कि मुझे जानबूझकर सूचना नहीं दी जा रही थी, जिस पर 12 तारीख को सुनवाई हुई, जिसमें मैंने आपत्ति लगाई। तो यह है भूमि सुधार उपसमाहर्ता उदाकिशुनगंज मधेपुरा का। इन्होंने अपने तरफ से आयोग में एक प्रतिवेदन जमा किया था। आप लोग ध्यान रखेंगे, प्रपत्र को मैंने अट्ठाईस बारह उन्नीस के बारे में बात दायर किया था और यह अपना प्रतिवेदन शिकायत बाद में सत्ताईस सात दो हज़ार बाईस को प्राप्त हुए, जिसके बारे में इन्होंने अपना अपने तरफ से पत्र ईमेल के द्वारा भेज में आयोग में प्रतिवेदन जमा किया था, जिसमें ये लिखते हैं कि मुझे ससमय सूचना उपलब्ध करवा दी गई है तथा लगाया गया आरोप झूठा एवं निराधार है। तो ये लिखते हैं कि मैंने प्रपत्र का समाहरणालय मधेपुरा में पत्रांक इतना इतना के माध्यम से जमा करवाया था। यह दूसरा मामला था। आप लोग ध्यान रखेंगे, जब एक ही लोक सूचना पदाधिकारी से कई प्रपत्रकों द्वारा सूचना की मांग करते हैं तो लोक सूचना पदाधिकारी एक दूसरे आवेदन को एक दूसरे आवेदन में मिलाकर उसको भ्रमित करने का प्रयास करते हैं, उसे गुमराह किया जाता है। यहाँ तक कि अब आयोग को भी गुमराह किया जा रहा है, जिस पर मैंने आपत्ति लगाई। तो मैंने प्रपत्र को अट्ठाईस बारह उन्नीस से संबंधित शिकायत किया था और ये अपना जवाब दूसरे दिनांक के बारे में दूसरे प्रपत्र क से संबंधित प्रतिवेदन दिए और जिसमें अनेक बात से संबंधित भी चर्चा किए, जबकि यह ध्यान रखने योग्य बात है कि जिस भी बात से संबंधित हम लोगों को सुनवाई हो, उसी बात से संबंधित अपना पक्ष हमेशा रखना चाहिए। तो इस पर मैंने बारह नौ दो हज़ार बाईस को एक सुनवाई की और सूचना आयुक्त पीसी चौधरी हैं, उनके समक्ष एक आपत्ति दर्ज कराई। तो इस आपत्ति पर ध्यान दिया गया और इस पर एक अगला डेट देकर उन्हें प्रतिवेदन पुनः मांगा गया है, जिस पर आप लोग भी ध्यान रखेंगे। मैंने यह आपत्ति किस प्रकार लगाई है। तो यह बात संख्या इतना में आपत्ति दर्ज करने के संबंध अपना नाम पूरा पता लिखेंगे, लोक सूचना पदाधिकारी का लिखेंगे नाम पता, अपना पूरा विवरण देंगे और इस प्रकार आप दे सकते हैं कि सविनय निवेदन पूर्वक कहना चाहता हूँ कि पहला मैं उपयुक्त वाद में प्रपत्र को द्वारा दिनांक अट्ठाईस बारह उन्नीस को उपर्युक्त कार्यालय में हाथों हाथ प्रपत्र को आवेदन की प्राप्ति रसीद के साथ रिसीव कराया था। इस प्रकार लोक सूचना पदाधिकारी द्वारा पत्रांक इतना दिनांक इतना को जो प्रतिवेदन दिया गया है झूठा है। दूसरा, तत्कालीन लोक सूचना पदाधिकारी सह भूमि सुधार उपसमर्था ललित कुमार सिंह द्वारा जानबूझकर सो समय वांछित सूचना नहीं दी गई और पत्रांक इतना दिनांक इतना द्वारा लगभग छह माह विलंब से दो सौ सत्ताईस पन्ने के लिए चार सौ चौवन रुपये की मांग की गई थी, जबकि तीस दिनों के बाद सूचनाएँ निःशुल्क देनी थी। आप लोग ध्यान रखेंगे, यदि तीस दिनों के अंदर सूचना नहीं दी जाती है तो विलंब से सूचना उपलब्ध कराने के लिए कोई भी शुल्क आवेदक को देना नहीं पड़ता है, इसलिए इसका खास ध्यान रखेंगे। इस प्रकार आप अपना आपत्ति आवेदन लगाकर आयोग में शीघ्र सुनवाई करवाकर दोषी लोक सूचना पदाधिकारी के विरुद्ध कार्रवाई करवा सकते हैं। जय हिंद।